साल 2001 का समय था। उस समय इजराइल और चाइना के बीच में दोस्ती दोस्ती चल रही थी। इसी बीच इजराइल ने एक खास हथियार चाइना से मांगा और कहा कि आप हमें ये हथियार दे दो। इजराइल ने उस समय कह दिया कि नहीं, ये हथियार हम नहीं दे सकते हैं। और उसके ठीक कुछ महीने बाद भारत ने कहा कि वही वाला हथियार हमें दे दो, तो इजराइल ने कहा एकदम खुशी से ले जाओ। चाइना और इजराइल के बीच वहीं से शुरुआत हो गई दुश्मनी की। अब चाइना ने उसके बाद क्या किया, आज की खबर ये आ रही है कि पाकिस्तानी वायुसेना को एक बहुत बड़ा धोखा मिला है और इस धोखा का लिंक इस पूरी कहानी में छिपा हुआ है। पाकिस्तानी वायुसेना ने भारत के खिलाफ एक काफी बड़ा प्लान बनाया था, अच्छा खासा पैसा भी खर्च किया था, लेकिन बुरी तरीके से बर्बाद हुई है पाकिस्तानी वायुसेना। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। CIS news network के इस एपिसोड में हमेशा की तरह जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक जमाना था जब चाइना और इजराइल के बीच में ठीक ठाक दोस्ती चलने लगी थी। वैसे आपको बता दें, इजराइल और चाइना का दोस्ती ना बड़ा अजीब सा रहा है। People's Republic of China PRC को मान्यता दे दिया था इजराइल ने आते ही, लेकिन इजराइल को मान्यता काफी समय बाद उन्नीस सौ बानवे में चाइना ने दिया है। और उन्नीस सौ बानवे में चाइना ने दिया भी तो बहुत कुछ सोच कर दिया। चाइना को इजराइल से कई सारी चीजें चाहिए थी। इजराइल को उस वक्त लगा कि ये बहुत अच्छी वाली दोस्ती है, चाइना बढ़ता हुआ इकोनॉमी है, एक बड़ा देश है, चाइना के साथ मिलकर चलना चाहिए। और मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ, ऐसा इसलिए क्योंकि जब नेतन्याहू पहुंचे थे चाइना तो उन्होंने एक बयान दिया था और ये बयान बड़ा ही फेमस हुआ था। तब लगा था कि चाइना और इजराइल बहुत आगे जाएंगे। बयान क्या था आपको बता दें, बयान था 2017 का, जिसमें कहा गया था इजराइल आपका पार्टनर बन सकता है, परफेक्ट पार्टनर बन सकता है कई तरह के टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में, और हम बहुत सारी चीजें बदल सकते हैं। लेकिन बेंजामिन नेतन्याहू की बात पर भरोसा नहीं हो रहा था चाइना को। क्यों क्यों नहीं हो रहा था? क्योंकि 1980 का दौर जब इजराइल दूसरा देश था जो चाइना को हथियार देता था, रूस पहला देश था और उसके बाद इजराइल था, उसके साथ रिश्ते खट्टे होने शुरू हो गए। कब? आपको बता दें 2001 में। सब कुछ अच्छा चल रहा था। इसी बीच इजराइल को चाइना ने कहा कि मुझे अपना Falcon airborne warning and control system दे दो, यानी कि अवाक्स। इस डील ने इजराइल को टेंशन में डाल दिया और आखिरकार इजराइल ने कहा कि नहीं, हम ये डील नहीं कर सकते हैं, हम तुम्हें अवाक्स नहीं देंगे। और ठीक इसके कुछ दिन बाद भारत ने एक प्रस्ताव रखा, जो प्रस्ताव 2004 में स्वीकार कर लिया गया और भारत ने तीन अवाक्स एयरक्राफ्ट खरीद लिए इजराइल से। यानी को चाइना को ना और भारत को हाँ कहा। क्यों कहा तो आपको बता दें, चाइना उस वक्त एक अवाक्स बना चुका था और चाइना को फिर भी इजराइल से अवाक्स चाहिए था, यानी कि चाइना के बनाए गए अवाक्स में कुछ समस्याएं थी। चाइना को रिवर्स इंजीनियरिंग करनी थी इजराइल के अवाक्स सिस्टम को, और इसलिए वो इजराइल से खरीदना चाहता था, पर इजराइल ने यहाँ मना कर दिया। और इजराइल के मना करने के बाद चाइना ने अपना ही अवाक्स सिस्टम दुनिया के सामने ला दिया और कहा कि ये मेरा अवाक्स सिस्टम है और हम इसे बेचने को तैयार हैं। अब इतनी देर से हम लोग अवाक्स अवाक्स कर रहे हैं, आखिर ये है क्या? तो आप समझ लीजिए कि ये एक एयरबोर्न रडार सिस्टम है जिसके जरिए एयरक्राफ्ट, जहाज, व्हीकल, मिसाइल, आने वाले प्रोजेक्टाइल्स, इनकी जानकारी मिल जाती है। और ज़्यादातर इस तरीके के जो विमान होते हैं जिनमें अवाक्स हो, उन विमानों का इस्तेमाल किया जाता है निगरानी के लिए, क्षेत्रीय निगरानी के लिए, सर्विलांस के लिए ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। मतलब ये कहें कि एक युद्ध को मैनेज करने में इसका रोल बहुत खास होता है। इतना खास होता है, इसका अंदाजा आप ऐसे लगाइए कि जी ट्वेंटी में भारत ने अपने नेत्र अवाक्स सिस्टम को लगाया था और यही नेत्र अवाक्स सिस्टम एक बार F sixteen fighter jet Pakistan के इसके बारे में इंफॉर्मेशन भारत को दे चुका था बॉर्डर पे। वहीं दूसरी तरफ भारत का डीआरडीओ भी अपना अवाक्स सिस्टम बना रहा है। जैसे जैसे पाकिस्तान और चाइना के तरफ से आक्रामकता बढ़ती जा रही है। पर अभी का सीन क्या हुआ है, स्क्रीन पर यूरेशियन टाइम्स का एक आर्टिकल देखिए। पाकिस्तान के जे एफ सेवेंटीन ने छह राफेल फाइटर जेट को मारकर गिरा दिया। और ये किसकी रिपोर्ट है, तो ये रिपोर्ट कहा जा रहा है कि तुर्की के अंदर वॉर गेम हो रहा था, वहां पर इस तरीके का किया गया। अब भगवान जाने इस तरीके के वॉर गेम में भारत को हराने की कोशिश कर रहा है, लेकिन असल में क्या हो रहा है तो आपको बता दें, असल में पाकिस्तान बहुत बुरी तरीके से फंस गया है क्योंकि चाइना ने एक बार फिर से चूना लगा दिया है। पाकिस्तान की वायुसेना ने एक बड़ा ही हैरानी भरा कदम उठाया है और इस साल अपने जे डी के जीरो थ्री Karakoram Eagle AWACS aircraft को रिटायर कर दिया है। पाकिस्तान की वायुसेना ने एक हैरान करने वाला कदम उठाया है और आपको बता दें, इस साल अपने J D K zero three Karakoram Eagle airborne early warning and control aircraft यानी अवाक्स को रिटायर करने जा रही है। पाकिस्तान की वायुसेना अब हवाई निगरानी के लिए सिर्फ स्वीडन की कंपनी साब के द्वारा बनाए गए अवाक्स विमानों पर भरोसा करेगी। आपको बता दें, भारत ने इजराइल से अवाक्स विमानों को जब खरीदा तब पाकिस्तान ने कहा कि हम भी खरीदेंगे और उसने चीन से करोड़ों के चार J D K zero three Karakoram aircraft खरीदे थे जो बेकार निकल गए। यही वजह है कि अब चीन के इन विमानों की क्षमता को लेकर सवाल उठ रहे हैं। विशेषज्ञ कह रहे हैं कि पाकिस्तान का J D K zero three Karakoram चीन के विमान सांगसी वाई एट पर आधारित है। इस विमान की खरीद के बाद चाइना और पाकिस्तान दोनों ने सेखी बगारी की थी और दोनों ने दावा किया था कि अब अपनी लंबी दूरी तक निगरानी क्षमता बढ़ा देंगे। पाकिस्तान ने भारत और अफगानिस्तान दोनों मोर्चों पर निगरानी करने के लिए इस विमान को खरीदा था और अब ये बेकार निकल गया। मात्र आठ साल में ये विमान बेकार हो गए। चीन ने साल 2011 से 2015 के बीच में इन विमानों की आपूर्ति की थी। इस तरह से इन विमानों का सेवा काल 10 साल से भी कम रहा। अचानक से इन विमानों को रिटायर करने के फैसले से चीन के विमानों की क्षमता और विश्वसनीयता को लेकर एक बार फिर से सवालिया निशान लग गया है। वैसे बताया जा रहा है कि इन चीनी विमानों में टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है और यही वजह है कि पाकिस्तान इसे शामिल नहीं करना चाह रहा है। और एक बात कही जा रही है कि पाँच महीने पहले चीन भेजा गया था और तब कहा गया था कि मिड लाइफ अपग्रेड के लिए भेजा गया है, लेकिन जब ये वापस आए विमान, न उनमें मुख्य रडार था और न ही सेंसर था। खैर, चाइना ऐसी हरकत बार-बार करता है, लेकिन पाकिस्तान की मजबूरी है, फिर उससे ही हथियार खरीदेगा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।